मश्कार मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपका होश शेफ धीरज आज हम लोग बात करने वाले हैं गारमंजर डिपार्टमेंट के बारे में मैं एक नया बोर्ड लाया हूँ और यह आइधिंक ज्यादा इजी हो जाता है आप लोगों को अपनी बात बताने के लिए क्योंकि नौवी क्लास में कोई एक बच्चा है छोटा आइधिंक बैंक लूरू से होगा और उसने मेरी वीडियो कई महिनों से फॉलो कर रहा होगा तो उसने मैंसेज अलग सब्सक्राइब हो एंड आई वांट तो होटल मेनेजमेंट और आई वांट तो बिकम एग्जुटिव शे आपे जब हम लोग बात करते हैं मुझे इंडियन शेफ बनना है मुझे तंदूर का शेफ बनना है कॉंटि शेफ बनना है तो एक छोटा सा बच्चा बोलता है मुझे गारमजर का शेफ बनना है अब उसको ये सारी चीजे कहां से पता चली पाकि अगर आप बोले कहां से प बाइट करने की कोशिश करते हैं हम लोग इंडियन शेफ बनने की सोचते हैं या फिर हम लोग बोलते हैं कॉंटी शेफ बनने की पर यहां पर जो यह गारमंजर डिपार्टमेंट है यह गारमंजर शेफ है वो भी बहुत ही ज्यादा इम्पॉर्डेंट है आप कोई भी बड़े शेफ देख लेंगे जिनको कि आप लोग सेलेब्रेटी बोल रहे हैं या जो आप जिनको टीवी में देखते हैं तो कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसने की गारमंजर डिपार्टमेंट पे काम ना किया हो और यह गारमंजर जो बड़े इंडा रखना है और उसको खाना है क्योंकि अगर होट की बात करें तो होट में फिर कॉंटी इंडियन तंडू साथ इंडियन या सारी के सारी चीज़े आ जाती है अब यह टिपार्टमेंट में उतना ही जरूरी है और विच्पेशली जोभी बाद में कॉंटीने सारे के ज्यादा आज़िए ज्यादा क्रेटिव होते हैं, आपको प्लेटिंग सुयां से बहुत चे शीकते हो, आप जो अगर चाहें तो जैसे वेचिटेबल कार्विंग, मुझे खुद वजीटेबल कार्विंग आती है, फुट कार्विंग मैं कर सकता हूं, वाटर्मेलन का हो जाता है यहां पर स्यादा तर जो cold cooking हो रही है जैसे canopies बनती है terrens बनते हैं पाते बनते हैं हम लोग sandwiches बनाते हैं salads होते हैं और hotels में अगर आप देखेंगे तो यह department जो था बहुत ही होता है important होता है जितने भी hotels में बुफे लगते हैं यहां ही से सारा खाना जाता है जितने भी sandwiches जाते हैं रूम में जो amenities लगती हैं जैसे कि food basket आपका हो गया canopies हम लोग लगाते हैं वो सारी कि सारी यहीं से जाती है तो बहुत ज़्यादा important department हो जाता है तो जो भी बाद में एक बड़ा executive chef बनने की सोच रहा है तो इस अगर इस department में आपको काम करने का मौका मिले garment department में तो जरूर कीजिएगा और अगर एक जर्नली में बोलूं कि हमारे जैसे hotels वगेरा है तो वहां पे यह भी होता है कि अगर staff कम है तो वहां पे जो पेंट्री सेक्शन होता है उसको गार्मेंजर सेक्शन भी भोल दिया जाता है और जो आपके बुफे का होता है उसको भी इसमें ही include कर दिया जाता है तो डिपेंड करता है कितना बड़ा hotel है उनकी manpower का क्या हिसाब किताब है पर department बहुत ही ज्यादा अच्छा है आपको यहां पर काम करके बहुत ही ज्यादा सीखने को मिलेगा और मैं खुद भी recommend करूंगा जो भी continental के chef है क्योंकि most मेरी videos mostly मेरी videos continental department के अपर होती है तो इस department में जरूर काम कीजेगा अब कॉंटी में हम लोग बात कर रहे है sauce की soups की तो यहां पर आप लोग को क्या सीखने को मिलत जो भी chef लोग यहां पर देख रहे होंगे तो उनको पता होगा कि cold में कितना ज्यादा काम होता है और दोज हम लोग बोलते हैं यहां पर बनते तो बहुत ही एक अच्छा department है इसमें थोड़ा सा interest जगाई है अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको और टैरीन पाते glazes हमारे ब एक continental department की तरह इसे नहीं देखना है यह अपने आप में ही बहुत ही एक आप बोल सकते हैं कि बहुत ही बड़ा department है जिसमें इतनी सारी चीज़े बनाई जा सकती है फर अगर आप continental के chef भी बनना चाहते है तो प्लीज इसके अंदर चीज़े जरूर सीखेगा इसके अंदर जो के लिए गारमंजर का काम आना कितना जरूर है यह भी हो गया बाकि इसके अंदर आपके बफैलो चॉपर चॉपर होते हैं आपकी जो स्लाइसिंग ग्रेविटी स्लाइसर हम लोग होते हैं वो यूज करते हैं हम लोग सैंडविजिस वगरा होगे तो काफी अच्छा department है कु डिजिटल बोर्ड के साथ यहां पर आएंगे जस्ट यह भी एक नॉर्मल बोर्ड है तो डिजिटल बोर्ड की भी मैंने इच्छा जाहिर कर दिये तो उमीद करता हूं नेक्स्ट येर तक एक डिजिटल बोर्ड भी हमारे साथ होगा जैन